इस तरीके से नरिंद्री मोदी, कश्मीर का दोरा कर रहे हैं चाहे वो मुक्तलिफ ऐसे महतमे में हो जो अपनी बाकाइदा तोर पर ड्यूटी राद दिन देते हैं क्या उसके बारे में बात होगी इस वक्त अगर देखा जाए तो स्री नगर में बड़े पैमाने पे तैयारियां प्रियम नरिंद्र बोदी की चल रही है कल साथ तारीय को प्रियम नरिंद्र बोदी दो लाख लोगों से खताब करेंगे और इस खताब में बहुत बड़ी एनाउस्मेंट जो हो सकती है अब वो एनाउस्मेंट क्या है क्या S.P.O.S. के बारे में बात होगी कैजू लेबरल्स के बारे में बात होगी क्योंकि डैली वेजर्स वो महतमा है डैली वेजर्स वो लोग हैं जिन्हों ने अपने दिन रात एक करके आज तक पांच हजार, छे हजार, तीन हजार पर काम किया महीने में और आज जब गैरा रुपे उनके सैलवी में इजाफा हुआ कुछ कैजू लेजर्स वो डैली वेजर्स जैसे हैं जिने निकाल फैर का है और कहा है कि इलीगल एपॉइंट्मेंट्स है गांदरबल्स इंडिवीजन की बात करेंगे जितने भी कैजू लेजर्स है वो भी इस अक परिशान है कि उन्हें डिस अंगेज कर दिया है पुजिशन में वैट ही हुई है चाहे वो नैशनल कांफेंस हो पीडी पी हो पी सी हो जब कश्मीर अपनी पार्टी हो या फिर जो भी ऐसी नई पार्टिया है वो अभी तक कैजू लेजर्स के बारे में बात नहीं कर पाई है यह उनका मैं यह कहूँगा कि बदकिसंती है तो कि आने वाले इंतिखाव है जनाब मूतोर आपको भी जवाब मिलेगा कि आखिरकार आपने क्या किया जो भी ऐसा छोटा सा मुद्दा होता है तो छट से ट्वीट कर देता है मगर कैजू लेबर्स और डेली वेजर्स की बात नहीं उठाई और अगर यह इलीगल एपॉइंट्मेंट्स है तो जिम्यदार भी वही माजी की पार्टिया है नैशनल कॉन्फरेंस पीडी पी बाकी जिती भी पार्टिया है जिनों नहीं यह अपॉइंट्मेंट्स की थी और आठ उन कैजू लेबर्स और डेली वेजर्स के पेट पर लात मारी जा रही है उन्हें भेगर किया जा रहा है मैं यह साफ तोर पर कहूंगा और बिल्कुल गुरेज इस बात से नहीं करूंगा के चैजू लेबर्स और डेली वेजर्स के साथ इंसाफ हुआ है बलकुल नहीं हुआ है चैजू लेबर्स और डेली वेजर्स और पिछले कहीं साल से अपनी ज़ब लट रहे है और 6160석 कैजू लेबर्स यह मحول की बात नहीं है यह 6060सार फैम opponents और उसमें की फैमिली में कितने लोग हैं वो अभी आप तकाज़ जरूर लगाईए कि इस वक्त वो कहीं न कहीं परिशान है और जितने भी कैजूल लिबर्स हैं चाहे वो किसी भी महत्मे में काम करते हो उनकी ये डिमांड है कि या फिर उन्हें रेगूलाईज किया जाए या फिर मिनिममम वेज एक जो है वो लागू किया जाए मैं आपको बता दू कि जिस तरीके से आशंका है कि अगले आने वाले दिनों में जो है बाकाइदा तुर्पर बड़ी एनॉस्मेंट हो सकती है कोड अप कंडेक्ट पी लगने वाला है मगर अफसोस की बात यह है कुछ कैजूल लिबर्स को डिसंगेज किया जा रहा है तो फिलहाल मोधी जी के खुशिया बाकाइज़त दूर्पर सारे मना रहे हैं हंदोस्तान जिंदाबाद सब कहे रहे हैं मगर हंदोस्तान जिंदाबाद में कश्मीर के लोग ऐसे हैं जो कहीने कहीं परिशान है जिनका पेड़ पे लात मारी जा रही है तो जितनी भी original party है national conference अपनी party या फिर PDP हो हाथ पे हाथ दरी बैटी हुई है और मैं ये कहूँगा कि इस वक्त बात करनी चाहिए